Dholpur के सैपऊ से खबर है, दो गुटों में चुनावी संघर्ष हुआ। कल मतदान को लेकर सिकरौदा में विवाद हुआ था और आज फिर से एक बार तनाव का माहौल देखने को मिल रहा है। एक व्यक्ति पर ताबड़तोड़ हमला किया गया, घायल सुरेश को गंभीर हालत में अस्पताल पहुंचाया गया। झगड़े के बाद बड़ी संख्या में लाठी डंडे लेकर सड़क पर लोग पहुंच गए। वहीं गुजरपुरा के पास ये घटना हुई थी, लेकिन कुल मिलाकर ये कहा जाएगा कि यहां पर पुलिस व्यवस्था आखिर किस तरीके की, आखिर क्यों माहौल एक बार फिर से तनावपूर्ण बन गया है। कल स्थिति थी, कल को संभालना चाहिए था, कंट्रोल में करना चाहिए था, शांति व्यवस्था कायम करनी चाहिए थी, लेकिन कल मतदान को लेकर विवाद हुआ। ये विवाद इतना ज्यादा बढ़ गया कि आज एक बार फिर से तनाव का माहौल और इसलिए पुलिस की कार्यशैली पर सवालिया निशान खड़े होते हैं। दो गुटों में ये चुनावी संघर्ष है। ये चुनावी संघर्ष कल से आज तक है। चुनाव संपन्न हो चुके हैं, अब तीन तारीख का इंतजार है काउंटिंग को लेकर, लेकिन यहां विवाद थमने का नाम नहीं ले रहा है। प्रदीप सैपऊ से सहयोगी जुड़ चुके हैं, उनका रुख करेंगे। प्रदीप, क्यों ना पुलिस प्रशासन की कार्यशैली पर ही सवाल उठाया जाए, क्योंकि शांति व्यवस्था की बात वो कर रही थी, चुनाव संपन्न हो गए हैं लेकिन चुनावी विवाद खत्म होने का नाम नहीं ले रहे। अपडेट दीजिएगा।
देखिए, जिस तरह से यह दो गुटों में ये चुनाव को लेकर के झगड़ा सामने आया है, उसको लेकर के कहीं ना कहीं समर्थक हैं उनमें अपने प्रेस्टीज का सवाल बना हुआ है। हालांकि अभी मतदान के बाद परिणाम आना बाकी है, लेकिन जिस तरह से मतदान के दिन दो गुटों में झड़प हुई थी, कहासुनी हुई थी, वह लोगों में घर कर गई है। आज जैसे ही एक युवक सड़क पर पहुंचा और उस पर हमला कर दिया गया। मारपीट के बाद आसपास के गांवों के लोग हैं जो एक जाति समुदाय विशेष से भी माने जा रहे हैं, वह सड़क पर पहुंच गए, लाठी डंडा लेकर के यहाँ सड़क पर जाम लगा देने की सूचना भी मिल रही है।
हम्म हम्म
हालांकि पुलिस पूरी तरह से,
पुलिस क्या कर रही है, प्रशासन क्या कर रहा है, प्रदीप ये बताइए।
जी पुलिस की बात करें तो जहां तक है कुछ एक दो जगह छोड़ करके यहाँ चुनाव है वो पूरी तरह शांतिपूर्ण संपन्न हुआ था। हालांकि इस घटना के बाद भी पुलिस यहाँ कार्रवाई करने की बात कह रही है और मौके के लिए रवाना हो रही है। जी
तो अभी किस तरीके की स्थिति है, कितनी देर लगेगी पुलिस को यहां पहुंचने में?
जी बिल्कुल, घटना की सूचना मिलते ही पुलिस ने वहां मौके पर पहुंचने की बात कही है। हालांकि यहाँ तनाव का माहौल बना हुआ है, दो जातीय समुदाय विशेष के लोग हैं, वह ये टकराव की स्थिति दोनों के बीच में है।
प्रदीप, कुछ लोग घायल भी हुए हैं, लाठी डंडों से वार हुआ है, इतनी बड़ी घटना हो गई, पुलिस अभी तक नहीं पहुंची है, घायलों की हालत कैसी है?
जी बिल्कुल, जी बिल्कुल, जो घायल व्यक्ति है, सुरेश नाम का व्यक्ति घायल बताया जा रहा है, सिकरौदा गांव का निवासी है, उसको परिजनों और लोगों के द्वारा यहाँ बाड़ी हॉस्पिटल में पहुंचाया है। हालांकि यहाँ मौके पर वहाँ लोग एकजुट हुए हैं और लाठी डंडा लेकर के यहाँ रोकर आक्रोश बना हुआ है और वहाँ अपने क्षेत्र में उन्होंने सड़क सैपू बाड़ी मार्ग पर जाम लगा दिया गया है। जी।
चलिए ठीक है, शुक्रिया इस जानकारी के लिए, आगे भी आपसे अपडेट लेंगे।
तो एक बार फिर से तनाव का माहौल उपज गया है। सवाल कई खड़े हो रहे हैं क्योंकि सहयोगी प्रदीप ने हमें यह जानकारी दी है कि अभी भी पुलिस मौके पर नहीं पहुंची है, लाठी डंडे चल गए हैं। चुनावी संघर्ष इतना ज्यादा बड़ा हो गया कि लोग घायल हो चुके हैं, अस्पताल पहुंचा दिया गया है। विवाद जो है बहुत ज्यादा बड़ा रूप लेता नजर आ रहा है, लेकिन शांति व्यवस्था कायम करने की जिम्मेदारी जिन पर है वो कोई भी आज यहां नजर नहीं आ रहा, क्योंकि कल विवाद हुआ था। ये प्रशासन को जिम्मेदारी संभालनी चाहिए थी कि यहां पर शांति व्यवस्था आने वाले दिनों में भी कायम रहे, तब तक जब तक रिजल्ट नहीं आ जाता। लेकिन अगले दिन भी इस तरीके की घटना होना, पुलिस प्रशासन पर कई सवाल खड़े होते हैं। तो दो गुटों में चुनावी विवाद को लेकर तनाव का माहौल है। एक बार फिर से आज तनाव जैसी स्थिति है। एक व्यक्ति पर ताबड़तोड़ हमला किया गया है, खूनी संघर्ष, घायल सुरेश को गंभीर हालत में अस्पताल पहुंचा दिया गया है। झगड़े के बाद बड़ी संख्या में लाठी डंडे लेकर सड़क पर भी उतर आए लोग। गुजरपुरा के पास ये घटना हुई थी। सवाल बार बार इसी बात को लेकर कि आखिर यहां का प्रशासन क्या कर रहा है, कलेक्टर क्या जिम्मेदारी इस बात की लेंगे, पुलिस प्रशासन के इस बात की जिम्मेदारी लेंगे। अनिल अग्रवाल Dholpur कलेक्टर हमारे साथ जुड़ चुके हैं, सीधा रुख उन्हीं का करेंगे। अनिल जी, स्वागत है आपका first india news में। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि यहां पर पुलिस प्रशासन आखिर क्या कर रहा है। कल विवाद हुआ था, आज एक बार फिर से इस तरीके की स्थिति बन गई।
देखिए, कल जो विवाद हुआ था वो पोलिंग प्रोसेस के दौरान क्या है कि वो एक कुछ जो ओल्ड एज महिला थी उनको हेल्प की जरूरत थी, उनका एक कंपेनियन आया था, उनका बेटा, उनके साथ एक दूसरा एक और व्यक्ति ने उनको प्रवेश करने की कोशिश की तो उसको हमारे पीठासीन अधिकारी ने उसको परमिट नहीं किया।
हम्म हम्म जी हम्म हम्म
उसको लेकर अंदर के एक पोलिंग एजेंट और वो जो व्यक्ति प्रवेश करना चाह रहे थे उनमें आपस में कहासुनी हुई थी पोलिंग स्टेशन के बाहर। फिर उनके ग्रुप बन गए, उन ग्रुपों में आपस में झगड़ा हुआ थोड़ी देर, तो फिर हाँ तो हमने स्थिति हाँ हाँ बिल्कुल हमने स्थिति संभाली, वहां जाकर सबको शांत कराया और उसके बाद भी लोगों ने पोल किया है मतदाताओं ने।
लेकिन सर स्थिति संभालनी चाहिए थी क्योंकि अभी भी पुलिस मौके पर पहुंची नहीं है। सर इतनी इतनी बड़ी घटना हो गई कि एक पर हमला कर दिया, घायल हो गए, अस्पताल पहुंचा दिया, लेकिन पुलिस अभी गायब है।
पुलिस कहाँ नहीं, उस दिन कल मौके पे थी पूरी पुलिस, अभी भी पूरा।
सर आज की बात कर रहे हैं, आज एक बार फिर से तनाव का माहौल है, सड़कों पर उतर आई है भीड़।
हाँ जी बिल्कुल, जो है आज भी हमारे भी एस पी साहब से हमारी आधे घंटे पहले मीटिंग हुई है और पूरी स्थिति पे हम निगाह लगाए हुए हैं।
सर नाम जो घायल व्यक्ति का है उसका नाम सुरेश बताया गया है, अस्पताल पहुंचा दिया गया, आज उस पर ताबड़तोड़ हमला किया गया है, लाठी डंडों से वार किया गया है।
देखिए, असामाजिक तत्व जहाँ भी है उनके खिलाफ कल भी सख्त कार्रवाई की गई थी, आज भी की जाएगी।
इस जी सर शांति व्यवस्था कायम करने की जिम्मेदारी तो सर आपकी भी है,
बिल्कुल हम हमारी जिम्मेदारी को पूरा बखूबी निभा रहे हैं। मेरी भी नागरिकों से यही अपील है कि वो अपना संयम रखें, जो भी इसमें दोषी रहे
क्योंकि सर चुनाव खत्म हो चुके हैं अब, क्योंकि ये लोग वो हैं जो आपस में रोज मिलेंगे।
जी
अगर इस तरीके से मनभेद होगा, घटनाएं होंगी, तब इन्हीं के लिए मुसीबत होगी क्योंकि इन्हें साथ ही रहना है।
जो हाँ बिल्कुल, उसमें इन दोनों की हम आपसी मीटिंग भी करवाएंगे, इनका सौहार्द कायम करेंगे और इनको जो भी फिर भी वो नहीं मानते हैं,
जी बिल्कुल, चुनाव चुनाव का ये आक्रोश जो है वो मनभेद में नहीं बदलना चाहिए सर। हम उम्मीद करेंगे कि आप इसी कोशिश में लगेंगे आगे।
हाँ नहीं बदलना चाहिए, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
ठीक है अनिल जी, बहुत शुक्रिया इस आश्वासन के लिए।